दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं टीम इंडिया दूसरे वनडे में श्रीलंका को धूल चटाकर तगड़ी वापसी करे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, दूसरे वनडे में श्रीलंका को रौंदने के लिए कप्तान rohitsharma ने कस ली है कमर। बस थोड़ी देर में बजने वाला है सबसे रोमांचक सांस रोक देने वाले दूसरे वनडे महामुकाबले का बिगुल। एक नई खूंखार प्लेइंग 11 के साथ मैदान में कदम रखेगी टीम इंडिया। तो आखिर कब और कहां खेला जाने वाला है ये सीरीज का अब तक का सबसे खतरनाक मुकाबला, कितने बजे से होगी इसकी शुरुआत, ये सब कुछ तो हम आपको दिखाएंगे ही, साथ ही साथ पिच रिपोर्ट, मौसम का हाल और दोनों टीमों की खतरनाक प्लेइंग 11 भी हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है इस दूसरे वनडे मुकाबले में कौन सा भारतीय बल्लेबाज शतक लगाएगा, रोहित, कोहली या फिर कोई और? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, भारत को अगर श्रीलंका के खिलाफ दबदबा बनाए रखना है तो उसे रविवार को यहां होने वाले दूसरे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में स्पिनरों और धीमी पिच से निपटने का तरीका ढूंढना होगा। भारत शुक्रवार को खेले गए पहले वनडे मैच में 231 रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए एक समय 3 विकेट पर 130 रन बनाकर अच्छी स्थिति दिख रहा था, लेकिन इसके बाद श्रीलंका के स्पिनर हावी हो गए और भारतीय टीम 230 रन पर ऑल आउट हो गई, जिससे ये मैच टाई रहा और एक ऐसा चमत्कार हो गया जिसकी कल्पना भी कोई नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से पूरी दुनिया दंग रह गई और अब बाकी बचे हुए मैच इस सीरीज के और भी ज्यादा रोमांचक और एक्साइटिंग हो गए हैं। जी हां, आपको बता दें अब 4 अगस्त रविवार को भारतीय राष्ट्रीय क्रिकेट टीम बनाम श्रीलंका की राष्ट्रीय क्रिकेट टीम 3 मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मैच कोलंबो के R Premadasa international cricket stadium में भारतीय समयानुसार दोपहर 2:30 बजे खेला जाएगा। भारत बनाम श्रीलंका दूसरे वनडे मैच का Toss 2 बजे होगा। इस महामुकाबले को कोई भी मिस नहीं करना चाहेगा। ऐसे में बता दें इस रोमांचक दूसरे वनडे का आधिकारिक प्रसारण सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क है, जो अपने चैनलों पर मैच का सीधा प्रसारण करेगा। फैंस अंग्रेजी कमेंट्री के लिए सोनी स्पोर्ट्स 5 एचडी और हिंदी कमेंट्री के लिए सोनी स्पोर्ट्स 3 एचडी पर देख सकते हैं। साथ ही इंडिया वर्सेस श्रीलंका का प्रसारण सोनी स्पोर्ट्स 4 एचडी तमिल और तेलुगु टीवी चैनलों पर भी किया जाएगा। वहीं भारत बनाम श्रीलंका लाइव स्ट्रीमिंग देखने के लिए विकल्प के लिए आप सोनी लिव ऐप और वेबसाइट पर जा सकते हैं। दोनों टीमों के बीच ये मैच इतना कांटे का इसलिए माना जा रहा है क्योंकि दोनों का इतिहास बेहद डरावना रहा है। भारत और श्रीलंका वनडे प्रारूप में केवल एक सौ उनहत्तर बार एक दूसरे के खिलाफ हुए हैं, जिसमें भारत ने 99 जीत हासिल की है और श्रीलंका ने 57 मैच जीते हैं। एक मैच टाई हो गया। भारत का दबदबा रहा है, लेकिन पिछले मुकाबले में टीम इंडिया को कड़ी चुनौती मिली थी, जो इस मुकाबले में भी बरकरार रखना चाहेंगे, जहां की पिच पर एक बार फिर स्पिन गेंदबाजों को सपोर्ट करने वाली है। ऐसे में बल्लेबाजों को यहां काफी मुश्किल होगी, यानी कि यहां पर संभल कर बैटिंग करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। इसी कारण अब परिस्थितियों के हिसाब से टीम में भी कई बड़े बदलाव करने पड़ेंगे। जी हां दोस्तों, सबसे पहले श्रीलंका के प्लेइंग 11 की बात करें तो श्रीलंका की टीम को हल्के में बिल्कुल भी नहीं लिया जा सकता है, जहां उनके पास ओपनिंग क्रम में pathumnissanka और avishkafernando जैसे बेहतर खतरनाक खिलाड़ी हैं, तो वहीं मध्य क्रम में kusalmendis, sadeerasamarawickrama, janithliyanage जैसे खूंखार खिलाड़ी टीम इंडिया के गेंदबाजों के लिए बड़ा खतरा बन सकते हैं।
ऑलराउंड डिपार्टमेंट में waninduhasaranga और dunithwellalage ने पिछले मैच में क्या किया था हम सभी ने देखा, तो वहीं उनके गेंदबाज भारतीय बल्लेबाजों की धज्जियां उड़ाने में माहिर हैं। akiladananjaya के साथ asithafernando और mohammedsiraj भारतीय बल्लेबाजी क्रम को तहस नहस कर सकते हैं। ऐसे में टीम इंडिया को इन सभी खिलाड़ियों से बचकर रहना होगा। तो वहीं दोस्तों, अब टीम इंडिया में भी कई बड़े-बड़े बदलाव होने वाले हैं, क्योंकि rohitsharma अपने खिलाड़ियों से काफी नाराज नजर आ रहे हैं। हालांकि ओपनिंग क्रम में तो rohitsharma और shubmangill की टीम इंडिया के लिए पारी की शुरुआत करने वाले हैं। नंबर 3 पर rohitsharma एक बार फिर viratkohli पर भरोसा दिखाएंगे, जो पिछले मैच में छोड़ गए अधूरे काम को पूरा करना चाहेंगे और कोहली का बल्ला चला तब टीम इंडिया की जीत तो निश्चित ही है। लेकिन चौथे नंबर पर shreyasiyer को टीम से बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। उनके स्थान पर अब प्लेइंग 11 में एंट्री करने वाले ऋषभ पंत, क्योंकि यदि पंत पहले वनडे में भी टीम में होते हैं तो शायद रिजल्ट कुछ और होता और shreyasiyer से अब rohitsharma का भरोसा उठ चुका है। तो वहीं पांचवें नंबर पर klrahul अभी भी टीम में बरकरार रहेंगे, उनके कंधों पर बड़ी जिम्मेदारी रहने वाली है। तो वहीं छठे नंबर पर shivamdube को बाहर निकालकर हो सकता है रियान पराग को मौका दिया जाए, हालांकि इसकी संभावना बहुत कम है। ऑलराउंड डिपार्टमेंट में washingtonsundar और axarpatel rohitsharma के दो सबसे बड़े हथियार एक बार फिर दूसरे वनडे मैच में साबित होने वाले हैं। तो वहीं kuldeepyadav की फिरकी का तोड़ श्रीलंका के पास नहीं है। वहीं तेज गेंदबाजी डिपार्टमेंट में एक बार फिर arshdeepsingh और mohammedsiraj के मजबूत कंधों पर रहने वाला है। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कि इंडिया और श्रीलंका में कौन ये दूसरा वनडे मैच जीत पाएगा? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और श्रीलंका के बीच टी ट्वेंटी सीरीज के बाद वनडे सीरीज खेली जा रही है। इस बीच भारतीय टीम ने पहला वनडे मैच कोलंबो के मैदान पर खेला, जहां पर इस मैच के अंदर दोनों टीम ने बराबर का स्कोर खड़ा किया और इसी के साथ पहला मैच टाई हो गया था, जिसके बाद अब दूसरा और तीसरा मैच बाकी है। आपको बता दें, भारत और श्रीलंका के बीच में दूसरा मैच कोलंबो के इसी स्टेडियम पर 4 अगस्त को खेला जाएगा, जिसके लिए दोनों टीम तैयार हो गई हैं। लेकिन इस बीच दुनिया भर के दिग्गजों ने भविष्यवाणी कर सभी को हैरान कर दिया है, जिसमें रिकी पॉन्टिंग ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ पहले वनडे मैच में जीत दर्ज करने का मौका नहीं मिला है। हालांकि पहले मैच में भारतीय टीम ने बेहतर प्रदर्शन कर टीम को जीत दिलाने की पूरी कोशिश की, परंतु पहले मैच के अंदर भारतीय टीम सिर्फ मैच को बराबरी पर ले जा सकती थी। तो वहीं श्रीलंका की टीम ने काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन किया था। ऐसे में अब मुझे लगता है कि यह मैच काफी ज्यादा रोमांचक हो सकता है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के लिए श्रीलंका के खिलाफ दूसरा मैच जीतना काफी ज्यादा जरूरी है। दोनों टीम के बीच कंपैरिजन किया जाए तो भारतीय टीम काफी ज्यादा मजबूत है। मुझे तो ऐसा लगता है कि भारतीय टीम श्रीलंका के खिलाफ दूसरे मैच को अपने नाम करेगी। तो वहीं केविन पीटरसन ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ पहले मैच में जीत नहीं मिल पाई है। हालांकि पहले मैच के अंदर दोनों टीम ने काफी ज्यादा ठीक-ठाक प्रदर्शन किया था। हालांकि किसी एक टीम के पक्ष में जीत होती तो शायद ज्यादा बेहतर साबित हो सकता था, लेकिन भारत और श्रीलंका में से कोई भी टीम पहले मैच को नहीं जीत पाई। ऐसे में अब यह कहना मुश्किल है कि कौन सी सीरीज में जीत की दावेदार होगी। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि श्रीलंका की टीम ने जिस प्रकार से पिछले मैच को भारत के खिलाफ हार के करीब जाने के साथ मैच को ड्रॉ कराया है, वो बताता है कि श्रीलंका की टीम मजबूत प्रदर्शन कर रही है। ऐसे में मुझे लगता है कि दूसरे मैच में भारत को हार मिल सकती है।
तो वहीं सुनील गावस्कर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ पहले मैच में जीत नहीं मिली है, जिसके बाद मैं काफ़ी ज़्यादा निराश हूँ, क्योंकि मुझे लगता था कि इस मैच में भारतीय टीम को आसानी से जीत मिल सकती है। लेकिन पता नहीं क्यों हमारी टीम के खिलाड़ियों ने गलती करते हुए मैच को अपने हाथ से गवा दिया। लेकिन अब दूसरा मैच बाकी है, जिसके लिए दोनों टीमें तैयारी में लग गई हैं। मुझे लगता है कि इस सीरीज़ के दूसरे वनडे मैच के लिए भारतीय टीम को जीतने से कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि भारतीय टीम के पास में अब काफ़ी ज़्यादा बेहतर बल्लेबाज और गेंदबाज मौजूद हैं, जो अपने प्रदर्शन के ज़रिए सभी को प्रभावित कर सकते हैं। ऐसे में अब हमारी टीम के खिलाफ श्रीलंका की टीम अब हार के लिए तैयार हो जाए। तो वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ पहले मैच में जीत मिलनी चाहिए थी, लेकिन भारतीय टीम पहले मैच को नहीं जीत पाई थी। मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ दूसरे मैच में भी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि श्रीलंका की टीम जिस प्रकार से टी में प्रदर्शन कर रही थी, वो भी शानदार था, लेकिन वहाँ पर जीत में कन्वर्ट नहीं कर पाए। लेकिन यहाँ पर श्रीलंका की टीम का बेहतर प्रदर्शन देखने को मिला, जो जीत में तो कन्वर्ट नहीं हुआ, लेकिन मैच टाई ज़रूर हो गया। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ दूसरे मैच में जीत दर्ज करने का मौका नहीं मिलेगा। ऐसे में भारतीय टीम इस मैच में हार के लिए अब तैयार हो जाए। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, श्रीलंका के खिलाफ दूसरे वनडे मैच में भारतीय टीम को जीत मिल पाएगी या नहीं? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और श्रीलंका के बीच टी सीरीज़ के समापन के बाद वनडे सीरीज़ खेली जा रही है, जिसका पहला मैच आज कोलंबो के मैदान पर खेला गया। इस मैच में आज भारतीय टीम ने टॉस हारकर पहले गेंदबाजी करते हुए श्रीलंका की टीम को 230 रन 8 विकेट के नुकसान पर बनाने के बाद 50 ओवर में रोक दिया। हालाँकि इसका पीछा करने के लिए आई भारतीय टीम ने तेज़ी से बल्लेबाजी की और इस लक्ष्य का पीछा करने का प्रयास किया। हालाँकि भारतीय टीम ने बेहतर बल्लेबाजी करते हुए लक्ष्य को अपने नाम लगभग कर लिया था, लेकिन अंत में भारतीय टीम के लगातार विकेट गिरते हुए चले गए और अब भारतीय टीम सैंतालीस दशमलव पाँच ओवर में ऑल आउट 230 रन पर हो गई, जिसके चलते मैच टाई हो गया। ऐसे में मैच के टाई होने के बाद कप्तान rohitsharma जब प्रोटेक्शन सेरेमनी के दौरान अवार्ड लेने के लिए पहुँचे तो उन्होंने अवार्ड हासिल करने के बाद श्रीलंकाई कप्तान चरित असलंका को अपना अवार्ड समर्पित कर दिया। हालाँकि rohitsharma के अवार्ड समर्पित करने के बाद हर कोई इच्छुक कि rohitsharma ने ऐसा क्यों किया। ऐसे में इंटरव्यू के दौरान जब उनसे पूछा गया कि आपने अपना अवार्ड विरोधी टीम के कप्तान को क्यों दिया, तो इसके पीछे का खुलासा करते हुए rohitsharma ने बड़ा बयान जारी कर दिया, जिसमें उन्होंने कहा है कि आज के दिन भारतीय टीम को बड़ी जीत मिलनी चाहिए थी, लेकिन भारतीय टीम इस मैच को जीत नहीं पाई है। हालाँकि इस मैच में हमारी टीम को जीत नहीं मिली और ना ही हार का सामना करना पड़ा है, लेकिन मुझे इस मैच में ये टाई गेम एक बेहतर सबक के तौर पर दिखाई दिया है, जिसको मैं कभी भी नहीं भूलना चाहता हूँ। ऐसे में इस मैच के अंदर अगर किसी खिलाड़ी के चलते भारतीय टीम को जीत नहीं मिली है तो उसे खिलाड़ी का सम्मान करना विरोधी कप्तान होने के नाते बेहद जरूरी है।
ऐसे में आज अगर हमारी टीम को जीत नहीं मिली है तो उसके पीछे की असली वजह श्रीलंकाई टीम के कप्तान चरित असलंका है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इन्होंने अपनी कप्तानी के ज़रिए आज गेंदबाजों का बेहतर तरीके से इस्तेमाल किया है। हालाँकि वो अपनी बल्लेबाजी से कुछ खास कमाल नहीं कर पाए, लेकिन उन्होंने जिस प्रकार से कंडीशन को समझा और बेहतर तरीके से अपने गेंदबाजों का इस्तेमाल किया, साथ में खुद कप्तान के तौर पर आगे जाकर टीम को मजबूती के साथ जीत दिलाने का प्रयास करते हुए दिखाई दिए। वो बताता है कि ये खिलाड़ी श्रीलंका टीम के लिए क्यों ज़रूरी है। भारतीय टीम के खिलाफ श्रीलंका बेशक इस मैच को नहीं जीती है, लेकिन मेरे लिए श्रीलंका ने जीतने वाला कार्य कर दिया है, क्योंकि उनके पास इस मैच को जीतने का मौका नहीं था। ऐसे में इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं सम्मान के तौर पर उन्हें अवार्ड अपना देना चाहता हूं, क्योंकि इसके असली हकदार श्रीलंका के कप्तान हैं।